हाँ तो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग फ्रेंड, अब हम लोग देखते हैं समन्यूट्रॉनिक या ISOTONES क्या होते हैं। तो ISOTONES में पहले हम लोग देख लेते हैं कि ISOTONES हिंदी में इसको समन्यूट्रॉनिक कहते हैं। तो समन्यूट्रॉनिक में क्या होता है कि न्यूट्रॉनों की संख्या जो है समान होती है। तो हमने इसमें परिभाषा लिख रखा है, भिन्न तत्वों के वे परमाणु जिनमें न्यूट्रॉनों की संख्या समान होती है समन्यूट्रॉनिक कहलाते हैं। इसमें जो परमाणु रहेंगे वो अलग-अलग रहेंगे और सब में जो है न्यूट्रॉनों की संख्या जो है समान रहेगी। तो अगर अलग-अलग परमाणु हैं और उनमें न्यूट्रॉनों की संख्या समान है तो उनको हम लोग समन्यूट्रॉनिक कहते हैं। एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे एस आई चौदह, एस आई चौदह तीस, एस आई परमाणु क्रमांक जो है चौदह है और द्रव्यमान संख्या तीस है। अब इसमें देखते हैं न्यूट्रॉन कितने हैं। देखिए द्रव्यमान संख्या में से परमाणु क्रमांक अगर घटा दिया जाता है तो न्यूट्रॉनों की संख्या निकल जाती है। तो ये द्रव्यमान संख्या तीस है और परमाणु क्रमांक चालीस है, तो द्रव्यमान संख्या में से परमाणु क्रमांक अगर घटाते हैं तो न्यूट्रॉन निकल जाते हैं, तो न्यूट्रॉन हो जाएंगे इसमें सोलह। अब <clears throat> एस आई चौदह तीस में न्यूट्रॉन हो गए सोलह। अब फास्फोरस देखते हैं, फास्फोरस पंद्रह और द्रव्यमान संख्या इसकी इकतीस है। अब इसका परमाणु क्रमांक पंद्रह और द्रव्यमान संख्या इसका इकतीस है, तो इसमें भी वही द्रव्यमान संख्या में से परमाणु क्रमांक घटाएंगे तो इसमें भी न्यूट्रॉन हो जाएंगे सोलह। अब इसके बाद सल्फर है, परमाणु क्रमांक सोलह, द्रव्यमान संख्या बत्तीस। अब देखिए इसमें भी द्रव्यमान संख्या में से परमाणु क्रमांक घटाएंगे तो ये भी न्यूट्रॉन हो जाएगा सोलह, हो गया। अब देखिए इसमें ये होता है कि द्रव्यमान संख्या हम लोग पीछे लेक्चर में देख लिए हैं, द्रव्यमान संख्या बराबर होता है, द्रव्यमान संख्या या मास नंबर बराबर होता है प्रोटॉनों की संख्या प्लस न्यूट्रॉनों की संख्या, और परमाणु क्रमांक बराबर होता है, परमाणु क्रमांक बराबर होता है प्रोटॉनों की संख्या। तो द्रव्यमान संख्या जो है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का योग होता है और परमाणु क्रमांक सिर्फ प्रोटॉनों की संख्या होती है। तो अगर हम लोग द्रव्य, अब फार्मूला होता है द्रव्यमान संख्या ए बराबर पी प्लस एन होता है और परमाणु क्रमांक जेड बराबर होता है पी, यानी अगर हम लोग द्रव्यमान न्यूट्रॉन की संख्या निकालना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, द्रव्यमान संख्या में से प्रोटॉन की संख्या को माइनस कर देते हैं और न्यूट्रॉन की संख्या निकल जाता है। क्योंकि ए बराबर पी प्लस एन होता है, तो द्रव्यमान संख्या जो रहेगा उसको लिखेंगे और प्रोटॉन की संख्या लिख देंगे और इसमें इस द्रव्यमान संख्या में से प्रोटॉन की संख्या निकाल देंगे तो अपने आप जो है न्यूट्रॉन की संख्या मिल जाती है, क्योंकि द्रव परमाणु क्रमांक बराबर होता है प्रोटॉनों की संख्या। तो जब परमाणु क्रमांक बराबर होता है प्रोटॉनों की संख्या और द्रव्यमान संख्या होता है प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन की संख्या, तो द्रव्यमान संख्या अगर हमको पता है और परमाणु क्रमांक पता होगा तो प्रोटॉन निकल जाएंगे, अगर परमाणु क्रमांक हमको पता है तो प्रोटॉन निकल जाएंगे और द्रव्यमान संख्या पता होगा तो हम लोग क्या है न्यूट्रॉन आसानी से निकाल लेंगे। कैसे निकालेंगे? द्रव्यमान संख्या आप जैसे यहाँ देखिए, इसी को हम लोग देख लेते हैं। यहाँ परमाणु क्रमांक जो है चौदह है, तो यहाँ प्रोटॉन हो गए चौदह प्लस न्यूट्रॉन और द्रव्यमान संख्या यहाँ पर है तीस। अब देखिए द्रव्यमान संख्या जिसको हम लोग शॉर्ट में ए से डिनोट करते हैं, अब इसको थोड़ा और साफ सुथरा लिख देते हैं। जैसे द्रव्यमान संख्या ए बराबर होता है P plus N, प्रोटॉनों की संख्या प्लस न्यूट्रॉनों की संख्या। अब यहाँ द्रव्यमान संख्या तीस है बराबर परमाणु क्रमांक चौदह है तो प्रोटॉनों की संख्या चौदह हो जाएगी प्लस न्यूट्रॉन। अब यहाँ से एन बराबर हो जाएगा सोलह। तो यही क्लियर हो गया कि द्रव्यमान संख्या में से परमाणु क्रमांक अगर हटा घटा दिया जाए तो न्यूट्रॉन की संख्या आसानी से निकल जाती है। तो यहाँ पर हम लोग आसानी से क्या कर लिए कि द्रव्यमान संख्या यहाँ तीस है, परमाणु क्रमांक चौदह है, तो द्रव्यमान संख्या में से परमाणु क्रमांक घटा दिए तो न्यूट्रॉन निकल गए। यहाँ पर भी द्रव्यमान संख्या इकतीस है और परमाणु क्रमांक पंद्रह है, तो द्रव्यमान संख्या में से परमाणु क्रमांक घटाए न्यूट्रॉन सोलह हो गए। और इसमें अब ये तीनों जो परमाणु हैं, तीनों परमाणु, अब तीनों परमाणुओं में न्यूट्रॉनों की संख्या समान है तो इनको हम लोग समन्यूट्रॉनिक या ISOTONES कहेंगे, क्योंकि हम पहले ही परिभाषा लिख रखे हैं कि भिन्न तत्वों के वे परमाणु। अब तत्व देखिए एस आई है, फास्फोरस, यहाँ एस I P और यस। अभी परमाणु तीनों अलग अलग हैं और जिनमें न्यूट्रॉनों की संख्या समान होगी समन्यूट्रॉनिक कहलाएंगे। तो अलग अलग तीनों परमाणु हैं और तीनों में न्यूट्रॉनों की संख्या समान है तो ये परमाणु जो है समन्यूट्रॉनिक कहे जाएंगे। अब इसी तरह से अगला एक और एग्जाम्पल लेते हैं। अब देखिए हाइड्रोजन का समस्थानिक है वन एस थ्री और हीलियम जो होता है, हीलियम का एक समस्थानिक टू एच ई फोर। अब यहाँ द्रव्यमान संख्या तीन है, परमाणु क्रमांक एक है, यहाँ द्रव्यमान संख्या चार है, परमाणु क्रमांक दो है। तो यहाँ न्यूट्रॉन निकालना होगा तो न्यूट्रॉन बराबर द्रव्यमान संख्या में से परमाणु क्रमांक घटा देंगे तो दो आ जाएगा।
यहाँ न्यूट्रॉन निकालना होगा तो द्रव्यमान संख्या में से परमाणु क्रमांक घटा देंगे तो यहाँ भी दो आ जाएगा। अब देखिए दोनों अलग-अलग परमाणु हैं, यहाँ हाइड्रोजन है और ये हीलियम है। अब हाइड्रोजन है और हीलियम है और इसमें परिभाषा क्लियर ही है कि भिन्न भिन्न तत्व, तत्व अलग-अलग रहेंगे। तो देखिए हाइड्रोजन है और हीलियम है, तत्व अलग-अलग है और इनमें न्यूट्रॉनों की संख्या क्या है, समान है। देखिए यहाँ भी न्यूट्रॉन दो हो गए, यहाँ भी न्यूट्रॉन दो हो गए, क्योंकि द्रव्यमान संख्या में से परमाणु क्रमांक को माइनस करके न्यूट्रॉन निकाल लिया जाता है। तो दोनों में न्यूट्रॉन की संख्या समान है, तो ये परमाणु जो है हाइड्रोजन और हीलियम भी जो है क्या हो जाएंगे, समन्यूट्रॉनिक कहलाएंगे। तो समन्यूट्रॉनिक हमने देखा कि समन्यूट्रॉनिक ऐसे परमाणु होते हैं जिनमें न्यूट्रॉनों की संख्या जो है समान होती है। अब देखिए ये तो हाइड्रोजन और हीलियम का एग्जाम्पल दिया मैंने, ये भी समन्यूट्रॉनिक है। इसी प्रकार हम लोग देखते हैं अगला उदाहरण, कार्बन छः, द्रव्यमान संख्या इसका तेरह, ये कार्बन का समस्थानिक है यानी कार्बन का आइसोटोप्स है। और नाइट्रोजन है, परमाणु क्रमांक नाइट्रोजन का होता है सात, सात, और द्रव्यमान संख्या जो है यहाँ चौदह है, ये नाइट्रोजन का समस्थानिक है। अब ये नाइट्रोजन है, अब देखिए दोनों में द्रव्यमान संख्या इसकी तेरह है और परमाणु क्रमांक छः है, तो द्रव्यमान संख्या में से परमाणु क्रमांक घटाएंगे तो ये न्यूट्रॉन निकल जाएंगे, तो न्यूट्रॉन यहाँ आ जाएगा सात। और यहाँ पर भी न्यूट्रॉन देखिए द्रव्यमान संख्या में से परमाणु क्रमांक घटाएंगे न्यूट्रॉन आ जाएगा सात। अब देखिए दोनों परमाणु अलग-अलग हैं, ये कार्बन है और ये नाइट्रोजन है, और दोनों के क्या हैं, दोनों में न्यूट्रॉनों की संख्या समान है। तो अगर ऐसा है कि परमाणु अलग-अलग हैं और न्यूट्रॉनों की संख्या उनमें समान है तो उनको हम लोग समन्यूट्रॉनिक कहेंगे, क्योंकि देखिए परिभाषा के अकॉर्डिंग भिन्न तत्वों के मतलब अलग-अलग तत्वों के वे परमाणु जिनमें न्यूट्रॉनों की संख्या समान होती है समन्यूट्रॉनिक या ISOTONES कहलाते हैं। तो समन्यूट्रॉनिक में जो है न्यूट्रॉनों की संख्या समान होती है। तो हम लोग ओवरऑल देखते हैं कि जैसे हम लोग पढ़े थे कि समस्थानिक किसे कहते हैं, तो समस्थानिकों में तो परमाणु क्रमांक जो होता है वो समान होता है और द्रव्यमान संख्या जो है उस अलग-अलग होती है। समभारिक पढ़े तो समभारिकों में द्रव्यमान संख्या समान होती है, परमाणु क्रमांक अलग-अलग होते हैं। और उसके बाद पढ़े समन्यूट्रॉनिक, तो समन्यूट्रॉनिक में जो है न्यूट्रॉनों की संख्या समान होती है। तो समन्यूट्रॉनिक में तो देख रहे हैं कि परमाणु क्रमांक भी अलग-अलग है और द्रव्यमान संख्या भी अलग-अलग है, लेकिन परमाणु में न्यूट्रॉनों की संख्या समान होती है रहती है, तो इनको समन्यूट्रॉनिक कहते हैं। तो हम लोग इस तरह से देख लिए समन्यूट्रॉनिक क्या होते हैं। अब इसके बाद अगले लेक्चर में हम लोग देखेंगे सम इलेक्ट्रॉनिक, और उसके बाद आगे लेक्चर को बढ़ाते चले जाएंगे और आप लोग इसको देखते रहिए और समझते रहिए। कोई समस्या हो तो कमेंट में, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, उसका समाधान कर दिया जाएगा। ठीक है, ओके।